नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है My Gaadi Garage की एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साल 2024 में लॉन्च होने वाली थर्ड जनरेशन होंडा अमेज के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों इस गाड़ी का बहुत ही जल्दी नया मॉडल यहाँ पर लॉन्च होने वाला है और लॉन्च डेट के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये वाली जो गाड़ी है वो यहाँ पर लॉन्च होने वाली है 4 दिसंबर को। और आज की वीडियो में इस गाड़ी के बारे में मैं आपसे काफी सारी बातें शेयर करूंगा, तो गाइस वीडियो में बने रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों साल 2013 में सबसे पहले होंडा अमेज को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया गया था और तब से लेकर अब तक ये वाली जो गाड़ी है वो दोस्तों इंडियन मार्केट में बहुत ही ज्यादा फेमस यहाँ पर हो चुकी है। और फिर दोस्तों 2018 में सेकंड जनरेशन मॉडल इस गाड़ी का यहाँ पर लॉन्च किया गया और वो दोस्तों पहले वाले मॉडल से काफी ज्यादा यहाँ पर कामयाब रहा। और गाइस अब इसको देखते हुए होंडा इंडिया अपना third generation Honda Amaze facelift को इंडियन मार्केट में यहाँ पर लॉन्च करने जा रहा है, जो कि यहाँ पर पहले से काफी बेहतर तो होएगा। और यहाँ पर जो इस गाड़ी का डिजाइन रहेगा वो यहाँ पर काफी ज्यादा फ्यूचरिस्टिक यहाँ पर रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यार जो न्यू होंडा अमेज यहाँ पर लॉन्च होने वाले है उसकी कैसे में यहाँ पर लुक्स देखने को मिल सकती है। तो गाइस अभी हाल में होंडा ने अपने सोशल मीडिया हैंडल अकाउंट पर अपनी न्यू गाड़ी का टीजर को शोकेस किया है, जहां पर उन्होंने ये बताया कि उनकी जो गाड़ी है वो कुछ ऐसे यहाँ पर दिख सकती है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो गाड़ी का डिजाइन है वो काफी ज्यादा यहाँ पर बढ़िया हमें देखने को मिलेगा। तो गाइस अगर चेकआउट करते हैं गाड़ी की डिजाइन लैंग्वेज को, तो यहाँ पर थोड़े बहुत जो गाड़ी के एलिमेंट है ना वो यहाँ पर होंडा एलिवेट से यहाँ पर इंस्पायर्ड है। चाहे वो हेडलाइट हो, चाहे वो फ्रंट ग्रिल का डिजाइन हो, वो आपको थोड़ा बहुत होंडा एलिवेट से यहाँ पर इंस्पायर्ड देखने को मिलने वाला है। और बात करते हैं साइड प्रोफाइल के बारे में, तो यहाँ पर जो साइड प्रोफाइल है वो ऑलमोस्ट सेम ही रहेगी। इसके अलावा अगर बात करते हैं रियर लुक के बारे में, तो यहाँ पर कुछ ऐसी यहाँ पर रियर लुक हमें देखने को मिल सकती है। बाकी ना इससे पहले होंडा अमेज के फेसलिफ्ट मॉडल को कुछ महीने पहले टेस्टिंग के दौरान भी स्पोर्ट किया गया था, जहां पर जो गाड़ी की रियर लुक थी वो हमें कुछ ऐसी यहाँ पर देखने को मिल रही थी। इसके अलावा गाइस यहाँ पर जो गाड़ी का लुक है वो काफी प्यारा हमें देखने को मिलेगा। बाकी आपको गाड़ी का लुक यहाँ पर कैसा लग रहा है तो प्लीज हमें एक बार comment करके ये बताएगा कि आपको लुक गाड़ी का कैसा लगा। इसके अलावा गाइस अगर बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर के बारे में, तो यहाँ पर जो गाड़ी के इंटीरियर है वो भी मेरे को बहुत ज्यादा बढ़िया लगे। तो आपको सारे मॉडर्न फीचर आपको ओनली होंडा अमेज के फेसलिफ्ट मॉडल में देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ पर 6 एयरबैग एज अ स्टैंडर्ड आपको देखने को मिलेंगे, ताकि जो गाड़ी है वो 5 स्टार हो जाए और यहाँ पर मारुति डिजायर को वो कांटे की टक्कर ये वाली गाड़ी दे पाए। बाकी काफी सालों से मारुति डिजायर और होंडा अमेज की टक्कर चलते रहे। बाकी देखते हैं कि क्या ये होंडा अमेज का नया मॉडल डिजायर को टक्कर दे पाएगा या नहीं। इसके अलावा अगर बात करते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस गाड़ी में 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन आपको देखने को मिलेगा। और अभी न्यूज ये भी आ रही है कि होंडा अमेज को सीएनजी इंजन ऑप्शन में भी यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा। बाकी यहाँ पर बात करते हैं पावर की, तो आपको 90 पीएस के आसपास की पावर देखने को मिलेगी और 110 न्यूटन मीटर का आपको इस गाड़ी से मैक्सिमम आपको टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। बाकी यहाँ पर ये जो गाड़ी है वो यहाँ पर लॉन्च होने वाली है 4 दिसंबर को, तो आपको 4 दिसंबर को इस गाड़ी की जो डिटेल लुक है वो आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर बात करते हैं प्राइसिंग की, तो मुझे ये लगता है कि इस गाड़ी का जो एक्सशोरूम प्राइस है वो ना स्टार्टिंग के लिए काफी कम यहाँ पर रखा जाएगा, क्योंकि भी जो भी डिजायर लॉन्च हुए हैं ना उसका जो एक्सशोरूम प्राइस है वो यहाँ पर कम है अगर इसको कंपेयर करते हैं आज के समय की होंडा में से। तो मेरे हिसाब से नाइन लाख इस गाड़ी के बेस वेरिएंट का प्राइस रखा जाएगा और फिर कुछ समय बाद ना होंडा वाले इस गाड़ी के प्राइस को यहाँ पर इंक्रीज कर देंगे। बाकी दोस्तों आपको गाड़ी कैसी लगी प्लीज हमें comment करके शेयर करना। तो यार चलिए मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए भाई मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में।